नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। जोर जबरदस्ती धक्का मुक्की ना करे, क्योंकि हर एक युवाओं को रोजगार मिलेगा, नौकरी मिलेगी, ये कहना है आरजेडी का। आपको बताएं कि कल सदन में बजट 2022 पेश किया गया। इसमें युवा वर्ग के लिए नौकरी की बात कही गई और कहा यह गया कि जितने भी bihar में युवा हैं उन सभी को नौकरी दी जाएगी और बेरोजगारी को इस देश से खत्म किया जाएगा। ऐसे में कल के बजट को पेश करने के बाद bihar में खासकर राजनीति खूब देखने को मिल रही है। अलग-अलग राजनीतिक दलों की तरफ से बयान सामने आ रहे हैं, उनके प्रतिक्रिया सामने आ रही है और कहा यह जा रहा है कि इस बार का बजट bihar के लिए निराशाजनक साबित हुआ है। ऐसे में जहां एक तरफ केंद्र सरकार ने युवाओं के रोजगार पर फोकस किया है, तो वहीं अब आरजेडी इस पूरे मामले को लेकर चुटकी ले रही है। आपको बताएं कि आरजेडी ने बाकायदा ट्वीट करते हुए कहा है कि bihar के उन 19 लाख युवाओं को रोजगार मिल चुका है जिसका वादा केंद्र सरकार की तरफ से किया गया था। ऐसे में 19 लाख रोजगार देने के बाद अब एक बार फिर 60 लाख युवाओं की तलाश की जा रही है और उन्हें पकड़ पकड़ कर नौकरियां दी जाएगी। यानी कि इस तंज भरे ट्वीट में सीधे हमला केंद्र सरकार पर किया गया है और कहा यह गया है कि ये सरकार सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी की सरकार है। ऐसे में अपने उस निराले अंदाज में क्या कुछ ट्वीट करते हुए आरजेडी ने लिखा है और, अ, युवाओं को लेकर किस तरह से, अ, उनके भविष्य को लेकर जो बात केंद्र सरकार की तरफ से कही गई उसको लेकर क्या कुछ हमला आरजेडी ने किया है। आप पहले इस ट्वीट को देखिए और देखिए कि इस ट्वीट में किस तरह से आरजेडी केंद्र सरकार के बजट का मजाक बना रही है। बता दें कि आरजेडी ने अपने इस ट्वीट में लिखा है कि युवाओं को जबरन पकड़कर प्रतिवर्ष 2 करोड़ नौकरियां एवं bihar में 19 लाख नौकरियां देने के बाद मोदी सरकार अब उन 60 लाख युवाओं को ढूंढ रही है जिसके लिए कल बजट में नौकरी का ऐलान हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी और उनकी वित्त मंत्री ने वादा किया है कि अब कोई नहीं छूटेगा, हर एक को नौकरी मिलेगी। जोर जबरदस्ती धक्का मुक्की ना करे, नौकरी के लिए सबका नंबर आएगा, चाहे लाठी खाकर आए या ठोकर खाकर आए या चाहे उम्र निकलने के बाद आए या फिर आप दादा बन जाएंगे तब आए, लेकिन आएगा जरूर। सिर्फ एक बात की अनिवार्यता है कि आपको बस नफरती हिंदू बन भाजपा को वोट देते रहना है। हैशटैग बजट 2020।
तो आपको बताएं कि इस ट्वीट के माध्यम से आरजेडी ने सीधे सीधे केंद्र सरकार पर जुमला करने का आरोप लगाया है और कहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को भटकाने के लिए, वोट बैंक हासिल करने के लिए इस तरह के झूठे वादे सदन में करती है और जनता को बरगलाने का काम करती है। आपको बताएं कि इससे पहले भी जब bihar में विधानसभा का चुनाव था तो उस वक्त बीजेपी की तरफ से ये वादा किया गया था कि bihar के युवाओं को 19 लाख युवाओं को जो है रोजगार दी जाएगी, नौकरियां दी जाएंगी, लेकिन इसके बावजूद अब तक एक भी नौकरी bihar वासियों को नहीं मिली है, ना ही युवाओं के बारे में कुछ सोचा गया और इसको लेकर ना तो कोई योजना निकाली गई है। और यही वजह है कि bihar के युवा जहां एक तरफ आक्रोशित हैं, गुस्से में है, तो वहीं अब आरजेडी भी केंद्र सरकार को आईना दिखाने का काम कर रही है और ट्वीट के जरिए ये तंज कस, कसते हुए कहना चाह रही है कि आपने तो अपने उस 19 लाख वाले वादे को खूब अच्छे से निभाया और अब आप 60 लाख वाले वादे पे आ पहुंचे हैं। ऐसे में देखते हैं कि आप कब युवाओं को रोजगार देते हैं, धक्का मुक्की के बाद देते हैं, लाठी डंडे बरसाने के बाद देते हैं या फिर उनके दादा दादी बन जाने के बाद देते हैं। यानी कि इस तंज के जरिए आरजेडी ने सीधे सीधे केंद्र सरकार पर हमला किया है और बताया है कि ये केंद्र सरकार सिर्फ और सिर्फ bihar के युवाओं के साथ, देश के युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।